हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका गुरुविद्या पर। और आज हम पढ़ रहे हैं जनरल नॉलेज क्वेश्चंस की Geography Series, यानी कि भूगोल से संबंधित क्वेश्चंस। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। भारत के किस राज्य में ठंडी के मौसम में वर्षा होती है? तो कौन से राज्य में होती है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, केरल, असम, तमिलनाडु या फिर पश्चिम बंगाल। और आंसर क्या है? सी, तमिलनाडु। ठीक है, ना केरल, ना असम, ना ही पश्चिम बंगाल, कहाँ पे? तमिलनाडु में होती है। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से सुंदरवन के जंगल को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है सुंदरवन के जंगलों को? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, गुल्म जंगल, मैंग्रोव, पर्णपाती जंगल या फिर टुंडा। हमारा आंसर क्या है? बी, मैंग्रोव। ठीक है, ना गुल्म, ना पर्णपाती, ना ही टुंडा, क्या कहा जाता है? मैंग्रोव। आगे चलते हैं अब हम। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो किसकी है सबसे लंबी तटरेखा? हमारे पास चार ऑप्शन है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर गुजरात। और आंसर क्या है? डी, गुजरात। ठीक है, ना महाराष्ट्र, ना आंध्र प्रदेश, ना ही तमिलनाडु, किसकी है? गुजरात की। आगे चलते हैं अब हम। बैरन तथा नारकोंडम ज्वालामुखी द्वीप कहाँ पर अवस्थित हैं? तो कहाँ पर अवस्थित हैं दोनों? अब बस चार ऑप्शन हैं, लक्षद्वीप, अंडमान एंड निकोबार, बंगाल की खाड़ी या फिर इनमें से कोई नहीं। और आंसर क्या है? अंडमान एंड निकोबार। ना लक्षद्वीप ना ही बंगाल की खाड़ी, कहाँ पर स्थित है ये? अंडमान एंड निकोबार में। आगे चलते हैं अब हम। यदि भारत की कर्क रेखा की जगह भूमध्य रेखा होती तो भारत की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता? तो क्या प्रभाव पड़ता अगर कर्क की जगह भूमध्य रेखा होती तो? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, अधिक ताप एवं कम वर्षा, अधिक ताप एवं अधिक वर्षा, कम ताप एवं अधिक वर्षा या फिर कम ताप एवं कम वर्षा। हमारा आंसर क्या है? अधिक ताप एवं अधिक वर्षा होती। ठीक है, अगर कर्क की जगह भूमध्य रेखा होती तो हमारे पास क्या होती? अधिक ताप होता और अधिक ही वर्षा होती। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है अरब सागर की रानी? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, वेनिस, कोचिन, सूरत या फिर लक्षद्वीप। और आंसर क्या है? बी, कोचिन। ना वेनिस, ना सूरत, ना लक्षद्वीप, किसे? कोचिन को कहा जाता है। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो कौन सा सबसे बड़ा प्रायद्वीप? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, भारत, अरब प्रायद्वीप, ग्रीनलैंड या फिर कतर। हमारा आंसर क्या है? अरब प्रायद्वीप। ठीक है, ना भारत, ना ग्रीनलैंड, ना ही कतर। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? अरब प्रायद्वीप। आगे चलते हैं अब हम। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो कौन सी सबसे बड़ी नदी प्रायद्वीपीय भारत की? हमारे पास चार ऑप्शन है, गंगा, नर्मदा, महानदी या फिर गोदावरी। हमारा आंसर क्या है? डी, गोदावरी। ना गंगा, ना नर्मदा, ना ही महानदी, कौन सी? गोदावरी। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से किस स्थान से गोदावरी नदी का उद्गम होता है? तो कौन से स्थान से होता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, मुल्ताई नगर, शयम्बकम नगर, शयम्बकम गांव, और या फिर जानापाव पहाड़ी या फिर ब्रह्मगिरी पहाड़ी। हमारा आंसर क्या है? त्र्यंबक गांव। ठीक है, ना मुल्ताई नगर, ना जानापाव पहाड़ी, ना ही ब्रह्मगिरी पहाड़ी। कौन सा? त्र्यंबक गांव से होता है उद्गम। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है दोनों का? बस चार ऑप्शन है, नेपाल तिब्बत में, तिब्बत तथा सिक्किम में, उत्तर प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश से तिब्बत में, या फिर उत्तराखंड के तिब्बत में। उत्तराखंड से तिब्बत में। तो कहाँ पर स्थित है? डी, उत्तराखंड के तिब्बत में। ठीक है, न पहला, दूसरा, न तीसरा, कहाँ पे? उत्तराखंड का तिब्बत में। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? तो पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहते हैं? बस चार ऑप्शन है, बैकाल झील को, ग्रेट बियर को, करदा झील को, या फिर लिंकन लिंकन नंबर झील को। तो किसको कहा जाता है? बैकाल झील को। ठीक है, ना ग्रेट बियर, ना करदा, ना ही लिंकन बर, इसको बैकाल झील को कहा जाता है। क्या? Pearl of Siberia. आगे चलते हैं अब हम। भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है। भारत की लवण नदी किस नाम से और जानी जाती है? अब चार ऑप्शन हैं, मही, लोनी, बनास या फिर साबरमती। हमारा आंसर क्या है? बी लोनी। ना मही, ना बनास, ना ही साबरमती। लोनी है वो लवण नदी के नाम से भी जानी जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? कौन सी नदी जो बंगाल का शोक कहलाती है? बस चार ऑप्शन हैं, सोन, गंडक, फुगली या फिर दामोदर। और आंसर क्या है? डी दामोदर। ना सोन, ना गंडक, ना ही फुगली, कौन सी? दामोदर कहलाती है। ठीक है, क्या कहलाती है? बंगाल का शोक। आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है? तो कौन सी मिट्टी है जो कपास की खेती के लिए उपयुक्त है? हमारे पास चार ऑप्शन है, जलोढ़, रेगुर, पठारी या फिर इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर क्या है? बी रेगुर। ना जलोढ़ ना ही पठारी, कौन सी है उपयुक्त? रेगुर। किसके लिए? कपास की खेती के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। भारत में किस राज्य को भारत का चावल कटोरा कहते हैं? तो भारत का चावल कटोरा किसे कहते हैं? हमारे पास चार ऑप्शन है, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु। हमारा आंसर क्या है? सी आंध्र प्रदेश। ना केरल, ना कर्नाटक, ना तमिलनाडु। भारत का कटोरा चावल किसे कहते हैं? आंध्र प्रदेश को। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? बस चार ऑप्शन है, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र या फिर नर्मदा ताप्ता। हमारा आंसर क्या है? सी गंगा और ब्रह्मपुत्र। ठीक है, ना खाली गंगा, ना खाली ब्रह्मपुत्र, ना ही नर्मदा ताप्ता। कौन सी? गंगा और ब्रह्मपुत्र बनाती है। किसका? सुंदरबन का डेल्टा।
आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है? तो कौन सी है जो भारत की लवण नदी के नाम से भी जानी जाती है? हाँ बस चार ऑप्शन है, माही, गंगा, बेतवा या फिर लोनी। और आंसर क्या है? डी लोनी। ठीक है, आगे चलते हैं अब हम। निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो कौन सी नदी है जो दक्षिण से उत्तर की तरफ प्रवाहित होती है? बस चार ऑप्शन है, कावेरी, गोदावरी, कृष्णा या फिर बेतवा। हमारा आंसर क्या है? डी बेतवा। ना कावेरी, ना गोदावरी, ना ही कृष्णा, कौन सी? बेतवा। बेतवा दक्षिण से उत्तर की तरफ जाती है, यानी कि जैसे ये इंडिया है हमारा, तो ये नीचे से ऊपर जाती है ये, ठीक है। इंडिया मैंने बहुत ख़राब बनाया है, लेकिन आप समझ गए हैं, ये नीचे से ऊपर जाती है, ठीक है, दक्षिण से उत्तर की तरफ। आगे चलते हैं अब हम। गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? बस चार ऑप्शन हैं, पद्मा, जमुना, मेघना या फिर सांगपो। हमारा आंसर क्या है? ए पद्मा। ना जमुना, ना मेघना, ना ही सांगपो। किसके नाम से जाना जाता है? पद्मा के नाम से, ठीक है। आगे चलते हैं अब हम इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से किस ग्रह को भोर का तारा, सांझ का तारा, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं? पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे कहते हैं? सांझ का तारा और भोर का तारा किसे कहते हैं? आपके पास चार ऑप्शन हैं, अरुण, शुक्र, मंगल या फिर बुध। हमारा आंसर क्या है? बी शुक्र। ना अरुण, ना मंगल, ना ही बुध। किसे कहते हैं? शुक्र को, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे बीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं इस वीडियो के। उम्मीद है आपने कुछ नया सीखा होगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।